Hello friends, welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपको एक सिंपल लेकिन बहुत ही स्टाइलिश नेकलाइन का डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने ये फ्यूजन पेपर लिया है और इसे मैंने बीच से फोल्ड कर लिया है। अब यहाँ फोल्डेड साइड से मैं नेक की विड्थ लगा रही हूँ तीन इंच। आप अगर कम विड्थ लेते हैं तो आप ढाई इंच भी ले सकते हैं। नेक की लेंथ मैंने ली है छः इंच और इसे मैंने इस तरह लाइन से जोड़ दिया है और एक बॉक्स बना लिया है। अब यहाँ फोल्डेड साइड से मैंने एक इंच पे निशान लगाया है और इस एक इंच के निशान से मैं एक डिज़ाइन बनाऊंगी। इस तरह से कर्व बनाते हुए एक डिज़ाइन दे दूंगी। अब यहाँ से मैं पाँच इंच नीचे जा रही हूँ। यहाँ से मैंने एक एक इंच पे गैप देते हुए मार्किंग कर दी है और अब इन सारे मार्किंग को जोड़ते हुए मैंने एक स्ट्रेट लाइन खींचा है और नीचे मैंने ये हल्का सा गोलाई दे दिया है। तो ये हमारी नेकलाइन बन चुकी है। अब मैं इसमें बॉर्डर के लिए थोड़ा सा गैप दूंगी। तो यहाँ पे मैं वन एंड हाफ इंच का गैप दूंगी। जो भी हमने नेकलाइन की जो ये जो लाइन खींची है, यहाँ से मैंने वन एंड हाफ का गैप दिया है और यहाँ पे मार्क कर दिया है। तो इस जगह तक मैंने वन एंड हाफ का गैप दिया है। अब यहाँ से मुझे थोड़ा ज़्यादा चाहिए तो मैं यहाँ पे 2.25 पे निशान लगा रही हूँ, फिर 2 इंच पे, फिर वन एंड हाफ पे, इस तरह से, जिससे कि मेरी जो नेक की डिज़ाइन है वो बन जाएगा। अब इस जगह से मैंने तीन इंच नीचे एक निशान ले लिया है और यहाँ पे मैंने मार्किंग कर दी है। तो ये जो बाहर का हिस्सा ये जो हम बना रहे हैं ये बॉर्डर के लिए है। जो भी हमारा नेकलाइन है उसका इसी में डिज़ाइन बनेगा। तो ये देखिए, ये सारे मार्किंग को जोड़ते हुए मैंने पहले एक स्ट्रेट लाइन खींची है, फिर इन्हीं मार्किंग को जोड़ते हुए मैं गोलाई दे रही हूँ। तो ये बहुत ही आसान तरीका है जिससे कि आपका परफेक्ट नेक डिज़ाइन बनेगा। बिगनर्स के लिए बहुत ही अच्छा तरीका है क्योंकि वो एकदम से फ्री हैंड ड्राइंग नहीं कर पाते हैं। ये देखिए, ये कितना सुंदर बन के आ गया है। अब हम इसे काट लेंगे। अब हम ये अंदर का हिस्सा भी काट लेंगे। कटने के बाद ये कुछ इस तरह लग रहा है।
अब हम इसे कपड़े के ऊपर चिपका लेंगे प्रेस की मदद से। तो ये है मेरे पास कपड़ा, इसके उल्टे साइड पे मैं इसे चिपकाऊँगी। तो जो शाइनी वाला साइड है उसे मैं इस तरह रखूँगी कपड़े की तरफ और प्रेस देके हमने इसको यहाँ पे चिपका लिया है। अब मैं एक इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हुए कटिंग कर लूँगी। ये कटिंग हो चुकी है। अब हम छोटे-छोटे नॉच दे देंगे यहाँ साइड में जहाँ पे कि गोलाई है, जिससे कि कपड़ा मोड़ने में हमें आसानी हो। अब हम ये जो एक इंच का एक्स्ट्रा कपड़ा दिया है इसे इस तरह फोल्ड करते हुए स्टिच दे देंगे। तो ये हम एक रफ स्टिच दे रहे हैं, तो कच्ची सिलाई दें, बड़ी वाली सिलाई लगा लें सेटिंग अपने मशीन में और इसे दे दें इस तरह, क्योंकि ये सिलाई हम बाद में निकाल देंगे। ये परमानेंट सिलाई नहीं है, बस इसे, इस कपड़े को यहाँ पे टिका के रखने के लिए हमने ये सिलाई दी है। ये देखिए, कर्व्स में कटिंग देने से कपड़े को मोड़ना बहुत आसान हो जाता है। ये हमारी स्टिच हो चुकी है। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है जहाँ पे आप इसे काट सकते हैं। ये देखिए, ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा थोड़ा बच रहा है इसे आप काट सकते हैं। अब इसे बीच में से बिल्कुल सेंटर से हम फोल्ड करेंगे और बिल्कुल बीचों बीच एक नॉच दे देंगे इस तरह से काट के, और यहाँ पे मैं सेंटर लाइन दे दूंगी। नेकलाइन के लिए हम एक बीचों बीच लाइन खींच देंगे। ये है मेरे कुर्ती का कपड़ा। इसमें भी देखिए मैंने नेकलाइन की तरफ बिल्कुल बीचों बीच एक नॉच दिया है और अब हम दोनों नॉचेस को इस तरह मिलाते हुए पिन कर देंगे, जिससे कि हमें ये श्योरिटी हो जाए कि जो हमारा नेकलाइन है वो बिल्कुल बीचों बीच हम लगा रहे हैं। बीच की लाइन को भी हम नेकलाइन की लाइन से मिला देंगे इस तरह और इसे पिन कर दीजिए आप, या तो आप स्टिच भी दे सकते हैं। अब हम यहाँ साइड साइड में सिलाई देंगे। तो जो आपकी सिलाई है वो इंटरफेस के ऊपर नहीं आनी चाहिए, वो कपड़े तक ही रहनी चाहिए। और ये देखिए इस तरह धीरे-धीरे आराम से आप बिल्कुल अपने नेकलाइन के शेप के हिसाब से सिलाई दे दें।
हमारी सिलाई लग चुकी है। अब हम ये पिन्स हटा दे रहे हैं। थोड़ा सा कपड़े का गैप देते हुए अब आप इसकी कटिंग कर लीजिए। इसके बाद इसमें छोटे छोटे से कट्स दे दीजिए। हम इसको आगे की तरफ़ मोड़ लेंगे। ये देखिए, ये है हमारी कुर्ती का फ्रंट साइड और ये हमारा बॉर्डर बाहर निकल के आ चुका है इस तरह। अब इसे अच्छे से हर तरफ़ से मोड़ लें और प्रेस कर लें। अब मैं ये एक पैच तैयार करने जा रही हूँ। इसके लिए मैंने ये एक कपड़े का पीस लिया है और इसके इसके साथ मैंने लिया है ये छोटे छोटे स्ट्रिप्स जो कि एक एक इंच चौड़े हैं और लंबाई इनकी छः इंच है। अब इसको सबसे पहले मैं टॉप से दो फोल्ड कर लूँगी और सिलाई दूँगी। इसके बाद इन स्ट्रिप्स को मैं इस तरह फोल्ड करके यहाँ पे इस तरह स्टिच दूँगी। तो ये देखिए, सबसे पहले इस कपड़े को ऊपर की तरफ़ से दो फोल्ड देते हुए सिलाई दे दें इस तरह। अब ये जो आपने स्ट्रिप्स काटे हैं, इनको बीच से फोल्ड करके हम इस तरह इस जगह पे लगाएँगे और सिलाई देंगे। पहले एक तरफ़ से सिलाई दें, फिर दूसरी तरफ़ से। ये देखिए, एक तरफ़ से सिलाई लग चुकी है। अब हम दूसरी तरफ़ से सिलाई दे रहे हैं, जिससे कि ये जो स्ट्रिप है, ये इसमें जुड़ जाएगी। ये देखिए, ये इस तरह लग रही है। सेम इसी तरह हमको सारी स्ट्रिप्स जोड़नी है। अब आप दूसरा स्ट्रिप लें, उसी तरह इसे दोबारा फोल्ड करें और थोड़ा सा गैप देके नीचे की तरफ़ जोड़ दें। ध्यान रखें, सारे स्ट्रिप्स के बीच में गैप बिल्कुल बराबर होना चाहिए। आप इसे अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये देखिए, पहले एक तरफ़ से जोड़िए, फिर दूसरी तरफ़ से जोड़िए। तो ये देखिए, हमारा पैच बनके तैयार है, वो इस तरह लग रहा है। अब ये जो एक्स्ट्रा कपड़े बचे हुए हैं, इसे भी आप काट दें। और ये है हमारी नेकलाइन, इसके बीच में हम इसे यहाँ लगाएँगे। तो ये देखिए, मार्किंग के वक्त हमने ये जो लाइन दी थी निशान, इसके बिल्कुल साथ में ही आपको इसको लगाना है। इससे आपको अंदाज़ा रहेगा कि आपको अपने नेक की डेप्थ कितनी चाहिए। तो इस तरह अपने पैच को लगाएँ और पिन कर दें और अब ऊपर से हम टॉप स्टिच देंगे। तो ये देखिए, नेक की एक तरफ़ से मैंने शुरुआत की है और बिल्कुल साइड साइड में आप टॉप स्टिच देते जाएँ और इसी के साथ ये पैच को भी आप जोड़ लें।
ये देखिए हमारा पैच जुड़ चुका है, टॉप स्टिच लग चुकी है। अब पीछे की तरफ से ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा बचा हुआ है इसे हम काट लेंगे। और फ्रंट साइड से अब हम दूसरी तरफ भी टॉप स्टिच दे देंगे। दूसरी तरफ से भी टॉप स्टिच देने के बाद हम ये जो कच्ची सिलाई हमने दी थी नेकलाइन में, इसे हम निकाल देंगे। ये देखिए हमारी टॉप स्टिच लग चुकी है और हमारी नेकलाइन रेडी है। अब हमने ये कच्ची सिलाई भी हटा दी है और ये इस तरह लग रहा है। इसको आप और भी ज़्यादा खूबसूरत बनाने के लिए यहाँ पे साइड में एक लेस लगा सकते हैं जो कि बहुत ही अच्छा लुक देगा आपकी नेकलाइन को। तो इस तरह से हमारी डिज़ाइनर नेकलाइन बनके तैयार है। आपने देखा इसे बनाना कितना आसान था। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।